अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं आप लोग के साथ शेयर करूँगी चार veg pakore बनाने की रेसिपी। उम्मीद करती हूँ आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आएगी। सबसे पहले हम बनाएंगे कटहल के पकौड़े। इसके लिए मैंने यहाँ पे लिया है कटहल। कटहल को आपको छोटा छोटा कट कर लेना है और जितने भी आप बीज साफ़ कर सकें उतने बीज आप साफ़ कर लें। उसके बाद मैंने यहाँ पे एक बर्तन लिया है, इसमें मैंने पानी को अच्छी तरीके से उबाल लिया है। पानी जब अच्छी तरीके से उबल जाएंगी तब हम इसमें ऐड कर देंगे कटे हुए कटहल को। कटहल ऐड करने के बाद मैं इसमें ऐड कर दूंगी नमक। नमक ऐड करने के बाद आपको इसे अच्छी तरीके से चला लेना है और इसे आपको तब तक बॉईल करना है जब तक कि आपका कटहल बिल्कुल सॉफ्ट नहीं हो जाता। आपको ध्यान देना है कि जब आप कटहल में नमक ऐड कर ले तो आप इसे अच्छी तरीके से एक बार ज़रूर मिक्स कर लें। उसके बाद ही आप इसका ढक्कन बंद करें और इसे cook करें। इसे cook होने में 10 से 15 मिनट लगेगा। इतने टाइम में ये आराम से बिल्कुल cook हो जाएंगी। 10 से 15 मिनट जब हो जाएगा तब हम इस कटहल को चेक करेंगे। 10 से 15 मिनट हो चुकी है। अब मैं इस कटहल को चेक कर दूंगी और मैं बता दूं मैंने इस कटहल को बिल्कुल स्लो फ्लेम पे cook किया था। आपको गैस का फ्लेम हाई नहीं करना है, बिल्कुल स्लो फ्लेम पे आपको इस कटहल को cook करना है। इसके बाद आप इसका सारा पानी निकाल लें। अब हम इसे मैरिनेट करेंगे। कटहल का पानी जब अच्छी तरीके से सूख जाएगा तब हम इसमें ऐड करेंगे नमक। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड कर लें। फिर आप इसमें ऐड करें आधा चम्मच से थोड़ा कम ज़ीरा पाउडर, आधा चम्मच से थोड़ा कम धनिया पाउडर, उतना ही हम ऐड कर देंगे काली मिर्ची पाउडर और red chilli powder. Red chilli powder आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड कर लें, जितना भी आपको तीखा पसंद हो। अब हम इसमें ऐड करेंगे गरम मसाला पाउडर आधा चम्मच और एक चम्मच हम इसमें ऐड कर देंगे जिंजर गार्लिक के पेस्ट की। इसके बाद आपको इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है। मैं आपको बता दूं यहाँ पे मैंने कटहल 300 ग्राम लिया था। उसी हिसाब से अगर आप ज़्यादा कटहल के पकौड़े बनाना चाहें तो आप ज़्यादा मसाले इसमें ऐड करें। अब आपको इसे 15 से 20 मिनट के लिए साइड में रखना है मैरिनेट होने के लिए। इसके बाद हम एक बर्तन लेंगे, इसमें हम ऐड कर देंगे ऑयल। यहाँ पे मैंने 3 चम्मच ऑयल ऐड कर दिया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे मैरिनेटेड कटहल को। मैरिनेटेड कटहल ऐड करने के बाद हम इसमें ऐड कर देंगे एक चौथाई कप पानी। पानी ऐड करने के बाद आप इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लें। हमें कटहल को cook नहीं करना है क्योंकि जब हमने कटहल को बॉईल किया था वो बिल्कुल अच्छी तरीके से सॉफ्ट हो चुकी है। हमें बस इसे मसाले में अच्छे तरीके से cook करना है। इसके लिए आप पानी ऐड करने के बाद इसे ढक दें 5 मिनट के लिए स्लो फ्लेम पे, ताकि इसमें जो मसाले हैं वो अच्छी तरीके से मिक्स हो जाए। 5 मिनट के बाद ये जो हमारी कटहल है वो बिल्कुल तैयार हो जाएगी। अब आप गैस का फ्लेम थोड़ा सा हाई कर लें और इसका जो पानी है उसे आप सुखा लें। हाई फ्लेम पे आप इसे 3 से 4 मिनट के लिए इसी तरह से cook करें ताकि इसका जो एक्सेस वाटर है वो इवापोरेट हो जाए। जब ये अच्छी तरीके से cook हो जाएंगे तब हम इसे दूसरे बर्तन में शिफ्ट कर लेंगे और इसे साइड में रख देंगे। कटहल के पकौड़ों के लिए मैंने कटहल को बिल्कुल अच्छी तरीके से cook कर लिया है। अब आप इसे साइड में रख दें। अब मैं आपको दूसरा पकौड़ा बताती हूँ। दूसरा पकौड़ा मैं बनाऊँगी पनीर पकौड़ा। इसके लिए मैंने यहाँ पे लिया है 150 ग्राम पनीर। इसे आप बड़े-बड़े क्यूब्स में कट कर लें। इसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे नमक। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड करें। फिर हम इसमें ऐड करेंगे काली मिर्ची पाउडर एक चौथाई चम्मच, रेड चिली पाउडर आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड कर लें। रेड चिली पाउडर ऐड करने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे एक चौथाई चम्मच ज़ीरा पाउडर और एक चौथाई चम्मच गरम मसाला पाउडर। इन सब चीज़ों को अच्छी तरीके से आपको पनीर में मिक्स कर लेना है और पनीर को आपको मैरिनेट करने के लिए साइड में रख देना है टेन मिनट्स के लिए। अब हम पनीर को फ्राई करेंगे। ये स्टेप्स ऑप्शनल है। अगर आपको पनीर फ्राई नहीं करना है तो आप इसी तरह से batter में डिप करके पनीर के पकौड़े बना सकते हैं। मगर आप अगर इसे थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे तो इसके जो फ्लेवर्स है वो अच्छी तरीके से पनीर में आ जाएंगे। इसके लिए पैन में आपको ऑयल लेना है और एक एक करके पनीर को ऐड कर दे और इस पनीर को दोनों साइड से अच्छी तरीके से cook कर ले। जब ये दोनों साइड से अच्छे से cook हो जाएंगे तब हम इसे निकाल लेंगे और इसे भी साइड में रख देंगे। अब हम इन पकौड़ों को फ्राई करने के लिए batter बनाएंगे। इसके लिए मैंने एक बाउल में लिया है आधा कप बेसन। इसमें मैं ऐड कर दूंगी दो चम्मच चावल के आटे। चावल का आटा ऐड करने के बाद आप इसमें ऐड कर दें डेढ़ चम्मच सूजी। सूजी ऐड करने से आपकी जो पकौड़े हैं वो ज़्यादा ही क्रिस्पी बनती है, इसलिए आप इसे ज़रूर ऐड करें। इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे नमक। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड कर लें। उसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे रेड चिली पाउडर। यहाँ पे मैंने एक चम्मच रेड चिली पाउडर ऐड किया है। आधा चम्मच से थोड़ा कम आप ऐड कर दें काली मिर्ची पाउडर और एक पिंच आप ऐड कर दें ऑरेंज फूड कलर के। इसके बाद आप इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लें और इसमें थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करते हुए आप इसका एक batter तैयार कर लें। सूजी की वजह से ये जो batter है वो बिल्कुल थिक हो जाती है, इसलिए जब आप पकौड़ों को फ्राई करेंगे तब आप थोड़ा सा पानी उस स्टेज पे ऐड करेंगे ताकि जो इस batter की कंसिस्टेंसी है वो बिल्कुल ज़्यादा गाढ़ी ना हो और ज़्यादा पतली भी ना हो। Batter को आपको 10 मिनट के लिए रेस्ट होने के लिए छोड़ देना है। उसके बाद आप एक कढ़ाई ले लें और उसमें ऑयल ऐड कर लें। ऑयल को आपको अच्छे से गर्म कर लेना है। अब हमने जो कटहल को cook किया था वो एक एक करके इन बैटर्स में ऐड कर देंगे और एक एक करके कटहल के पकौड़ों को फ्राई करेंगे। कटहल के पकौड़े आप एक एक करके डाल लें। आपको इसे मीडियम टू हाई फ्लेम पे cook करना है क्योंकि हमें बस इसे क्रिस्पी करना है। अंदर से जो कटहल है वो बिल्कुल अच्छी तरीके से cook हो चुकी है। जब ये एक साइड से अच्छे से cook हो जाएंगी तब हम इसे पलट लेंगे और इसे दूसरे साइड से भी अच्छी तरीके से cook करेंगे। इसे cook होने में चार से पाँच मिनट का टाइम लगेगा। चार से पाँच मिनट में ये दोनों साइड से बिल्कुल करारे हो जाएंगे। जब ये गोल्डन ब्राउन हो जाएंगी तब आप इसको निकाल लें और इसे किसी टिश्यू पेपर पे रख लें ताकि इसका जो एक्सेस ऑयल है वो निकल आए। ये देखिए बिल्कुल ये गोल्डन ब्राउन हो चुकी है। अब मैं इसे निकाल लूँगी। इसे निकालने के बाद आपको इसे टिश्यू पेपर पे रख लेना है। अब हम पनीर के पकौड़े बनाएंगे। पनीर के पकौड़े बनाने के लिए आपको जो हमने पनीर को cook किया था वो एक एक करके batter में ऐड करना है। फिर आपको उसी प्रोसेस को रिपीट करके पहले batter अच्छे से पनीर पे लगाना है, फिर आपको इसे अच्छी तरीके से ऑयल में फ्राई कर लेनी है। इसे भी आपको मीडियम टू हाई फ्लेम पे फ्राई करनी है। जब ये एक साइड से अच्छी तरीके से फ्राई हो जाएंगी तब आप इसे पलट लेंगे और इसे दूसरी साइड से अच्छी तरीके से फ्राई कर लेंगे। पनीर के पकौड़ों को फ्राई होने में तीन से चार मिनट का टाइम लगेगा। जब ये दोनों साइड से गोल्डन ब्राउन हो जाएंगी तब आप इसे निकाल लें और इसे टिश्यू पेपर पे रख लें।
अब हम बनाएंगे पालक के पकौड़े। पालक के पकौड़े बनाने के लिए सबसे पहले आप पालक को अच्छी तरीके से साफ़ कर लें और उसकी जो स्टेम है वो आप उसे निकाल लें। उसके बाद batter में अच्छी तरीके से इसे डिप करें और एक एक करके पालक के पकौड़ों को भी फ्राई कर लें। इसे भी आप मीडियम टू हाई फ्लेम पे फ्राई करें, ये बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बनती है। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और अपने इफ्तार में इस रेसिपी को ज़रूर शामिल करें। जब ये दोनों साइड से अच्छी तरीके से cook हो जाएंगी तब आप इसे निकाल लें और टिश्यू पेपर पर रख लें। अब मैं बनाऊंगी आलू के पकौड़े। यहाँ पे मैंने आलू की पतली पतली स्लाइसेस ली थी, उसे आप थोड़ा सा नमक लगा के साइड में रख लें ताकि वो थोड़ी सी सॉफ्ट हो जाए। अगर आप बिना नमक लगाए इसी तरीके से इसे batter में डाल के छान लेंगे तो थोड़ी सी वो कच्ची रह जाती है, इसीलिए पहले आप नमक लगा लें। उसके बाद थोड़े देर के बाद आप इसे batter में डिप करें और इसे दोनों साइड से अच्छी तरीके से फ्राई करें और इसे निकालें और सर्व करें। सारे पकौड़ों को निकालने के बाद आप इसके ऊपर से चाट मसाला स्प्रिंकल कर दें और इन रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। Thanks for watching. अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ मेरी इस रेसिपी को ज़रूर शेयर करें। अल्लाह हाफिज़।